श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, हिंदू धर्म में नारियल को बहुत पवित्र माना जाता है। किसी भी पूजा पाठ में नारियल होना अनिवार्य होता है। वैसे तो कई तरह की पूजा होती है, लेकिन कोई भी पूजा बिना नारियल के अधूरी मानी जाती है। धार्मिक ग्रंथों में नारियल की कई विशेषताएं भी बताई गई है। धार्मिक मान्यता के अनुसार कहा जाता है, नारियल में mata Lakshmi वास करती है, जिसके घर में नारियल की पूजा आराधना होती है उसे घर में सुख शांति के साथ धन की वर्षा होती है। इसके अलावा दीपावली पर नारियल से जुड़े कुछ उपाय करने से न सिर्फ mata Lakshmi मेहरबान होगी, बल्कि सालों साल धन की कोई कमी नहीं रहेगी। साथ ही बंद पड़ा किस्मत का ताला भी खुल जाएगा। नारियल से जुड़ा करे ये उपाय। अयोध्या के ज्योतिषी पंडित कल्कि राम बताते हैं कि भगवती लक्ष्मी की प्रसन्नता और उनकी अनुकूलता पाने के लिए पूरे देश में दीपावली का महापर्व मनाया जाता है। इतना ही नहीं, mata Lakshmi को प्रसन्न करने के लिए दीपावली में कुछ ऐसे भी उपाय हैं जिनको करने पूरे वर्ष mata Lakshmi की विशेष कृपा बनी रहती है। डॉट पंडित कल्कि राम बताते हैं कि दीपावली के एक दिन पहले सूखा नारियल अपने घर लाना चाहिए। दीपावली के दिन ब्रह्मा मुहूर्त में उठकर बिना किसी से कोई बातचीत किए उस नारियल को छुपाकर अपने घर के समीप किसी नदी अथवा तालाब पर ले जाएं और वहीं पर किसी पत्थर अथवा ईंट से दबाकर रख दें। उसके बाद संध्या बेला में एक लाल रंग का कपड़ा ले और चुपचाप जाकर उस नारियल को लाल कपड़े में बांधकर रख ले। उसके बाद उस नारियल को अपने घर लाएं। इस बात का ध्यान रहे कि रास्ते में किसी से कोई भी बात ना करे और शाम के समय जब गणेश लक्ष्मी की पूजा हो तो उस दौरान उस नारियल का तिलक और पूजन करें। पूजा के बाद नारियल को उस जगह पर रखें जहां पैसा रखा जाता है। ऐसा करने से कभी भी किसी तरह की कोई परेशानी नहीं होगी और पूरे साल धन की कोई कमी नहीं रहेगी। माता रानी आप सबका भला करे और ऐसे ही वीडियो देखने सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।